हेलो बच्चों, welcome to my YouTube channel world of biology by RP sir. आप सबों का मेरे YouTube channel world of biology by RP sir में स्वागत है। मैं देखिए अगले पिछले क्लास में जो पिछला वीडियो था लाइफ प्रोसेस का, उसमें डाइजेशन चल रहा था और डाइजेशन में बच्चों हम लोग जो है ऑर्गन कर लिए थे। डाइजेशन का बेसिक पार्ट हम लोगों ने कंप्लीट किया था, सारे ऑर्गन को हम लोगों ने कर लिया था। इसके बाद अभी ग्लैंड्स बचे हुए हैं और उसके बाद मिक्स, देन आपका क्या होगा, डाइजेशन टॉपिक खत्म हो जाएगा। तो आज के वीडियो में हम सभी ग्लैंड्स के बारे में करेंगे और मिक्स के बारे में करेंगे कि ग्लैंड्स में, क्योंकि मैंने बोला कि डाइजेशन दो प्रोसेस है। कहने के लिए डाइजेशन लोग बोल रहे हैं कि डाइजेशन है, लेकिन डाइजेशन में एक्चुअली क्या हो रहा है कि डाइजेशन मैकेनिकल भी है और केमिकल भी है। तो मैकेनिकल पोर्शन कल हम लोगों ने ख़त्म किया और आज हम लोग क्या करने वाले हैं, ग्लैंड्स वाले पोर्शन पे काम करने वाले हैं। ग्लैंड्स वाले पोर्शन देखते हैं, पढ़ते हैं कि ग्लैंड्स वाले पोर्शन क्या है। तो बिना देर किए हुए हम इस वीडियो को शुरू कर रहे हैं। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। आपको वीडियो कैसा लग रहा है ये कमेंट में बताना बिल्कुल नहीं भूले। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। तो ग्लैंड्स की बात करते हैं बच्चों, तो ग्लैंड्स होता क्या पहले ये जानते हैं। तो ग्लैंड्स का मतलब होता है ग्रंथि, हिंदी में इसको हम लोग ग्रंथि बोलते हैं। तो glands are those organs which secretes either enzyme और हार्मोन्स। ग्लैंड्स दोनों, ग्लैंड्स दोनों चीज़ को रिलीज करता है, या तो हार्मोन को रिलीज करता है नहीं तो एंजाइम्स को रिलीज करता है। हार्मोन की बात करते हैं तो जैसे हार्मोन की बात करते हैं तो sex hormone, testosterone, progesterone, oestrogen, ये सारे हार्मोन्स हैं जो ग्लैंड्स ही रिलीज करेगा, ठीक है। लेकिन अगर हम डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें तो डाइजेस्टिव सिस्टम में ये ग्लैंड्स क्या रिलीज कर रहे हैं, ये सिक्रेशन कर रहे हैं एंजाइम्स को, और ये एंजाइम्स क्या कर रहे हैं, डाइजेशन ऑफ फूड में हेल्प कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग सलाइवरी ग्लैंड की बात करते हैं, ठीक है बच्चों। तो salivary gland, salivary gland located कहाँ होता है पहले इसकी बात करते हैं। तो salivary gland located in the mouth. Salivary gland कहाँ लोकेटेड है बच्चों, माउथ में लोकेटेड होता है सलाइवरी ग्लैंड। ये कितने पेयर में होते हैं, तो थ्री पेयर में होते हैं, sub maxillary, sublingual, pharyngeal gland, parotoid gland. ये सारे जो ग्लैंड्स हैं सलाइवरी ग्लैंड्स के ही ब्रदर्स हैं, या कह सकते हैं कि उसके पार्ट हैं। ये थ्री पेयर्स में है और हमारे माउथ में डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन पर वो लोकेटेड है, ठीक है। तो माउथ में सलाइवरी ग्लैंड क्या कर रहा है बच्चों, तो सलाइवरी ग्लैंड से रिलीज हो रहा है सलाइवा। क्या रिलीज हो रहा है बच्चों, सलाइवा रिलीज हो रहा है। इस सलाइवा का पीएच क्या है, पावर ऑफ हाइड्रोजन की बात करते हैं, एसिडिक है कि बेसिक है, तो this one is slightly acidic. इसका कितना होता है, 6.8 होता है सलाइवा। उसके साथ साथ इस सलाइवा के अंदर क्या होता है, तो लाइसोजोम्स प्रेजेंट होते हैं। इसके अंदर, इसके अंदर क्या प्रेजेंट होते हैं, लाइसोजोम्स प्रेजेंट होते हैं। ये लाइसोजोम्स क्या करता है, हमारे फूड के साथ जो जर्म्स गए हैं उस जर्म्स को मारने का काम ये सलाइवा करता है, जिसका पीएच पॉइंट एट होता है, ठीक है। इस सलाइवा के अंदर एक एंजाइम होता है, उस एंजाइम को हम लोग कहते हैं टाइलिन एंजाइम, टाइलिन एंजाइम या आ, इसी को हम लोग और दूसरे नाम से जानते हैं, टाइलिन एंजाइम के सिवाय इसको हम और दूसरे नाम से जानते हैं सलाइवरी अमाइलेज, इसको दूसरे नाम से हम लोग जानते हैं सलाइवरी अमाइलेज। इसको जो बच्चों दूसरे नाम से हम लोग जानते हैं वो दूसरा नाम क्या, सलाइवरी अमाइलेज। ये क्या करता है, तो ये करता ये है कि हमारे माउथ में जो हमने भोजन खाया, हमने जो फूड खाया, उस फूड को वो डाइजेस्ट कर रहा है। कैसे डाइजेस्ट कर रहा है, तो उस फूड में जो कार्बोहाइड्रेट है, मतलब स्टार्च जो है, उस स्टार्च के ऊपर वो एक्शन दिखाएगा। ये हम लोग टाइलिन लिख देते हैं या सलाइवरी अमाइलेज लिख दे रहे हैं, सलाइवरी अमाइलेज। ये सलाइवरी अमाइलेज क्या करेंगे, इस स्टार्च के ऊपर एक्शन डालेंगे और एक्शन डाल करके मतलब उसे ब्रेक करेंगे इनटू सिंपल सॉल्युबल सब्सटेंस, उसको सिंपल सॉल्युबल सब्सटेंस में ब्रेक करता है। तो ये जो स्टार्च है बच्चों, ये ब्रेक करता है किसमें, माल्टोज में। ये स्टार्च ब्रेक होता है किसमें बच्चों, माल्टोज में ब्रेक होता है। और ये पीएच कितना, 6.8 पर, पीएच 6.8 पर ये स्टार्च टूटता है माल्टोज में, ठीक है। और ये माल्टोज सिंपल हमारे माउथ में क्या है, कैपिलरीज प्रेजेंट होते हैं, उन्हीं कैपिलरीज के थ्रू क्या होता है, ये माल्टोज एब्जॉर्ब होके हमारे पूरे बॉडी के हर ऑर्गन्स तक, हर टिश्यूज तक, हर सेल्स तक वो न्यूट्रिएंट को ले जाने का काम करते हैं। तो सलाइवरी ग्लैंड का काम इतना था। सलाइवरी ग्लैंड का लोकेशन मैंने बता दिया, सलाइवरी ग्लैंड का फंक्शन भी यहाँ पे मैंने आपको बता दिया। इसके बाद अगला ग्लैंड है गैस्ट्रिक ग्लैंड। तो गैस्ट्रिक ग्लैंड को थोड़ा ध्यान से समझिएगा, इंपॉर्टेंट है गैस्ट्रिक ग्लैंड, क्योंकि गैस्ट्रिक ग्लैंड से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो गैस्ट्रिक ग्लैंड्स की बात करते हैं तो गैस्ट्रिक ग्लैंड का पहले लोकेशन हम लोग देखते हैं कहाँ, तो स्टमक में लोकेटेड है, स्टमक वाल, स्टमक के वाल में लोकेटेड। देखिए पूरे डाइजेस्टिव सिस्टम को क्या किया गया बच्चों, ओसोफेगस से एनस तक पूरे वाल्स को चार और लेयर में डिवाइडेड है, मतलब चार लेयर्स का हमारा पूरा डाइजेस्टिव सिस्टम बना हुआ है, ठीक है। ये चार लेयर्स का डाइजेस्टिव सिस्टम बना हुआ है, सेरोसा है, मस्कुलरिस है, सब म्यूकोसा है, म्यूकोसा। हालांकि ये आपके सिलेबस का पार्ट नहीं है, ये अलेवेंथ क्लास में पढ़ना है। सेरोसा, मस्कुलरिस, सब म्यूकोसा और म्यूकोसा, ये चार लेयर होता है। तो स्टमक के वाल में ये गैस्ट्रिक ग्लैंड का लोकेटेड है। ये गैस्ट्रिक ग्लैंड रिलीज क्या करता है, तो ये रिलीज तीन चीज़ों को करता है बच्चों। एक रिलीज होता है एच सी एल, एक रिलीज होता है एच सी एल, दूसरा रिलीज होता है म्यूकस, दूसरा जो रिलीज होता है म्यूकस, और तीसरा रिलीज होता है pro enzyme, pro enzyme pepsinogen, ठीक है। तीसरा चीज जो रिलीज होता है बच्चों प्रो एंजाइम पेप्सिनोजेन। तो ये प्रो एंजाइम पेप्सिनोजेन क्या होता है बच्चों, ये प्रो एंजाइम पेप्सिनोजेन इनएक्टिव होता है, ये क्या होता है? इनएक्टिव होता है, मतलब ये एक्टिव नहीं है, काम अभी नहीं करेगा। काम कब करेगा? तो हम जो फूड खाए वो फूड ओसोफेगस से होते हुए हमारे स्टमक में आया और स्टमक में जैसे ही फूड आता है बच्चों, क्या होता है कि गैस्ट्रिक ग्लैंड एक्टिवेट होता है और इस तीन चीज़ को रिलीज करता है। तीन चीज़ जैसे ही रिलीज होता है तो पहले एचसीएल रिलीज होता है। एचसीएल क्या करता है कि पूरे फूड में वो मिक्स होता है, धीरे धीरे मिक्स होगा, मिक्स होकर पूरे फूड को क्या बना देगा? एसिडिक बना देगा। जैसे ही एसिडिक होता है पूरा फूड तो एक प्रॉपर मीडियम मिल जाता है, एक प्रॉपर एटमॉस्फेयर मिल जाता है। किसके लिए? प्रो एंजाइम पेप्सिनोजेन के लिए एक्टिवेट होने के लिए। तो ये प्रो एंजाइम पेप्सिनोजेन एक्टिवेट होकर पेप्सिन में बन जाता है, ठीक है, ये पेप्सिन में कन्वर्ट हो जाता है। ये प्रो एंजाइम पेप्सिनोजेन किस में कन्वर्ट हो जाता है बच्चों? पेप्सिन में कन्वर्ट हो जाता है। और ये पेप्सिन एक्शन कहाँ दिखाता है? प्रोटीन्स के ऊपर, ठीक है, ये एक्शन दिखाता है प्रोटीन्स के ऊपर और प्रोटीन को बदल देता है किस में? पेप्टोन्स और पेप्टाइड में, पेप्टोन्स और पेप्टाइड्स में ये बना देता है पेप्टोन्स और पेप्टाइड्स में। ये यानी ये पेप्सिन प्रोटीन के ऊपर एक्शन दिखाएगा और इसको कन्वर्ट कर देगा पेप्टोन में और पेप्टाइड में, ठीक है। अब ये एचसीएल का तो एक काम हो गया, एसिडिक मीडियम प्रोवाइड किया। अक्सर मैंने क्वेश्चन देखा ये कि write the function of HCl, HCl का फंक्शन लिखने के लिए कहता है। तो एचसीएल का फंक्शन में पहला फंक्शन कि ये प्रो एंजाइम पेप्सिनोजेन को एक्टिवेट करने का काम करता है बाय प्रोवाइडिंग एसिडिक मीडियम। <coughs> तो एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करके वो क्या करता है? पेप्सिन में कन्वर्ट करता है, जिससे प्रोटीन ब्रेक होता है। दूसरा काम कि माउथ में सलाइवा के बाद भी बचे हुए बहुत सारे जर्म्स हमारे स्टमक में आ जाते हैं फूड के थ्रू, तो उन जर्म्स को मारने का काम कौन करता है? एचसीएल करता है, ठीक है। और उसके साथ साथ मान लीजिए क्या होता है कभी-कभी कि जैसे ही आप, अ, लजीज व्यंजन देखिए, अ, टेस्टी फूड देखते हैं तो आपके माउथ में क्या होता है? वाटरिंग स्टार्ट होता है। जैसे ही वाटरिंग स्टार्ट होगा तो गैस्ट्रिक ग्लैंड एक्टिवेट हो जाता है। तो जैसे ही गैस्ट्रिक ग्लैंड एक्टिवेट हो गया, स्टमक में मान लीजिए फूड नहीं है, कभी भूखे पेट है, फूड नहीं है, तो एचसीएल क्या करता है? स्टमक के वाल के ऊपर एक्शन दिखाना चालू कर देता है। तो स्टमक के वाल को बचाने के लिए म्यूकस आता है। म्यूकस कहता है नहीं, मैं एचसीएल का एक्शन नहीं होने दूंगा। वो म्यूकस वहां पे क्या करता है? लेयर बना देता है और इस एचसीएल का एक्शन कहाँ हो जाता है? म्यूकस के ऊपर हो जाता है और हमारे स्टमक के वाल्स को बचा लिया जाता है, ठीक है। तो this is all about the gastric gland. ये गैस्ट्रिक ग्लैंड्स के बारे में सब कुछ था बच्चों। इसके बाद अगला हम बात करते हैं लीवर के बारे में। तो लीवर कहाँ लोकेटेड होता है और लीवर का फंक्शन क्या है, लीवर क्या रिलीज करता है, उसकी बात करते हैं शॉर्ट में। देखिए ये सारा चीज़ आपने अपने क्लासरूम में पढ़ रखा है तो मैं शॉर्ट में ही चल रहा हूँ, लीवर की बात मैं कर रहा हूँ। तो लीवर हमारे बॉडी का सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड होता है, जिसका वेट कितना होता है बच्चों? 1.2 केजी, 1.2 केजी टू 1.5 केजी, ठीक है, 1200 से 1500 ग्राम, यानी 1.2, ए, एक दशमलव दो किलो या डेढ़ किलो तक, मतलब 1.5 किलो तक का इसका वजन होता है बच्चों, पहली बात। दूसरी बात, इसका लोकेशन होता है इन the abdominal cavity.
एब्डोमिनल कैविटी, ये लीवर जो है एब्डोमिनल कैविटी में लोकेटेड होता है, ठीक है। और ये रिलीज क्या करता है, तो it releases bile, bile juice, ये बाइल जूस रिलीज करता है। इस बाइल जूस का काम क्या है बच्चों, तो बाइल जूस के अंदर होता है बाइल साल्ट, इस बाइल जूस के अंदर होता है बच्चों बाइल साल्ट, ठीक है। और उसके साथ साथ इसके अंदर क्या होता है बच्चों, तो बाइल साल्ट के सिवाय इसमें होता है बिलीरुबिन, बिलीरुबिन, बिलीवर्डिन, बिलीवर्डिन, ये सारा कुछ इसके अंदर होता है। किसके अंदर, बाइल जूस के अंदर, ठीक है। हमारे स्टूल का जो कलर है बच्चों वो येलो कलर है, वो क्यों है, यूरिन का कलर येलो है क्यों है, तो बिलीरुबिन बिलीवर्डिन की वजह से ही बच्चों। तो ये बाइल साल्ट का काम क्या है, तो इस बाइल साल्ट का काम है emulsification of fat, emulsification of fat, मतलब फैट को तोड़ने का काम, फैट के ऊपर एक्शन दिखाने का काम किसका है, बाइल साल्ट का काम है। समझ गए बच्चों। तो ये लीवर का पूरा फंक्शन था शॉर्ट में, लीवर के बारे में शॉर्ट में था। इसके बाद अगला ग्लैंड हमारा क्या है बच्चों, पैनक्रियाज है। तो पैनक्रियाज की बात करते हैं कि पैनक्रियाज क्या है बच्चों। तो पैनक्रियाज में हम लोग बात कर रहे हैं, तो पैनक्रियाज रिलीज करता, पैनक्रियाज लोकेटेड कहाँ है, तो पैनक्रियाज लोकेटेड होता है in the loops of duodenum. Duodenum जो है सी शेप का ड्यूडेनम होता है हमारे बॉडी में, सी शेप का ड्यूडेनम, जो स्मॉल इंटेस्टाइन का पहला पार्ट ड्यूडेनम है, उस ड्यूडेनम मतलब small intestine is the organ, वो ऑर्गन है, उस ऑर्गन का ही एक पार्ट है ड्यूडेनम। उस ड्यूडेनम सी शेप होता है, इसी के लिम्स में, limbs of C shape duodenum, मतलब उसकी बाहों में, ये ड्यूडेनम के बाहों में पेनक्रियाज पड़ा हुआ होता है, लोकेटेड होता है, यानी इस पेनक्रियाज का लोकेशन हो गया। इसके बाद इसमें हम लोग बात करते हैं कि इस पेनक्रियाज रिलीज क्या करता है, तो ये पेनक्रियाज रिलीज करता है पेनक्रिएटिक जूस। ये पेनक्रियाज क्या रिलीज करता है बच्चों, पेनक्रिएटिक जूस को रिलीज करता है। तो देखिए स्टमक में अभी फूड क्या हो चुका है, एसिडिक हो चुका था। जब ये फूड स्मॉल इंटेस्टाइन में आएगा तो स्मॉल इंटेस्टाइन में अल्कलाइन ये फूड नहीं रह, सॉरी ये स्टमक, अ, के, के बाद मतलब स्टमक में एसिडिक फूड है, ये फूड जब हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में आएगा तो इसको अल्कलाइन होना है, बेसिक होना है। तो बेसिक होने में कौन मदद करेगा, तो ये पैनक्रियाटिक जूस मदद करेगा, उस फूड को बेसिक बनाएगा, ठीक है। वो उस फूड को क्या करेगा, बेसिक बनाएगा। उसके बाद कहता है कि इस पैनक्रियाटिक जूस के अंदर सिर्फ, अ, पैनक्रियाटिक जूस नहीं है, इसके साथ साथ और भी chymotrypsinogen, trypsin, procarboxypeptidase, amylase, lipase, nucleases, ये सारा कुछ का कॉम्बिनेशन है, यानी बंडल्स ऑफ एंजाइम है ये, एक साथ इसके अंदर बहुत सारा चीज़ है और वही फर्दर सारे चीज़ों को क्या करेगा, ब्रेक डाउन करेगा। तो पैनक्रियाटिक जूस हो गया ये। पैनक्रियाटिक जूस का पहला काम है अल्कलाइन बनाना फूड को। दूसरा काम कि इसके अंदर बंडल्स ऑफ एंजाइम्स हैं और वो एंजाइम्स सारे क्या करते हैं, अलग अलग फंक्शंस को एग्जिबिट करते हैं, उस अलग अलग फंक्शंस को कैरी आउट करते हैं। तो this is all about your gland, यानी सलाइवरी ग्लैंड हो गया, गैस्ट्रिक ग्लैंड हो गया, लीवर हो गया, पेनक्रियाज हो गया, सारे ऑर्गन्स हो गए। अब फाइनल यानी फाइनली हम लोग डाइजेशन अब एक बार फिर से रिव्यू कर रहे हैं। अगर ये चीज़ ये चीज़ अगर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ऑर्गन और ग्लैंड अगर अच्छे से समझ में आ गया होगा बच्चों, तो आप मिक्स भी आपको आसानी से अच्छे से समझ में आ जाएगा। इन शॉर्ट बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। देखिए मिक्स में हम लोग क्या स्टार्ट कर रहे हैं, माउथ से स्टार्ट कर रहे हैं। पहले क्या हुआ, माउथ में फूड आया। ध्यान से देखना है बच्चों, माउथ में क्या आया, फूड आया। फूड आया माउथ में, टीथ यहाँ पर था, टीथ ने अलग फंक्शंस किया, कटिंग किया, च्यूइंग किया, ये सब करके फूड को तोड़ा। यहाँ पे सलाइवरी ग्लैंड आया, टंग आया, टंग आया यहाँ पे, टंग ने क्या किया, उस फूड को मिक्स किया किसके साथ, सलाइवा के साथ। ये सलाइवा कहाँ से आया, तो ये सलाइवा सलाइवरी ग्लैंड से आया। ठीक है बच्चों, ये सलाइवरी ग्लैंड से सलाइवा आया। अब फूड बन गया बोलस, यहाँ पर डाइजेशन हो चुका था, पहला डाइजेशन यहाँ पे हुआ। तो पहला डाइजेशन यहाँ पे क्या चीज़ का हुआ, कार्बोहाइड्रेट का। कहाँ पे हुआ, तो माउथ में हुआ। कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन कहाँ पे, माउथ में। कितना, थर्टी परसेंट। अभी भी बचा कितना है, सेवेंटी परसेंट कार्बोहाइड्रेट बचा हुआ है, हंड्रेड परसेंट फैट बचा हुआ है, हंड्रेड परसेंट प्रोटीन बचा हुआ है। ठीक है, this is all about carbohydrate. ये कार्बोहाइड्रेट का ये माउथ में जो डाइजेशन हुआ। ओसोफेगस में आते हैं तो ओसोफेगस सिंपली मैंने बताया था आपको, ये ट्रांसपोर्टिंग ऑर्गन है, नाली को कनेक्ट करने का एक ऑर्गन है ये, कि माउथ को और स्टमक को कनेक्ट करने का एक ट्रांसपोर्टिंग ऑर्गन, इसमें पेरिस्टालसिस मूवमेंट होता है। तो ओसोफेगस में ग्लैंड नहीं, इसलिए कोई डाइजेशन यहाँ पे नहीं होगा। उसके बाद फूड आ जाता है स्टमक में। तो स्टमक में बात करते हैं बच्चों, तो स्टमक में क्या आया बच्चों, स्टमक के अंदर प्रेजेंट है गैस्ट्रिक ग्लैंड। तो ये गैस्ट्रिक, ये गैस्ट्रिक ग्लैंड क्या करेगा बच्चों, तो ये गैस्ट्रिक ग्लैंड से रिलीज होगा एच सी एल, म्यूकस और प्रोएंजाइम पेप्सिनोजेन। तो एच सी एल ने मीडियम प्रोवाइड किया, सारा कुछ एसिडिक हो चुका है, प्रोएंजाइम पेप्सिनोजेन एक्टिवेट होगा और इसमें जो प्रोटीन्स थे स्टमक के अंदर जो प्रोटीन्स था, वो प्रोटीन का पहला ब्रेकडाउन होगा। वो प्रोटीन बदल जाएगा किसमें, पेप्टोन्स में, पेप्टोन्स में बदलेगा और पेप्टाइड्स में बदलेगा। ठीक है, पेप्टोन्स में बदलेगा और पेप्टाइड्स में बदलेगा वो प्रोटीन। ये क्लियर हो गया बच्चों स्टमक में। इसके बाद स्टमक में फूड जो था एसिडिक वो सीधे चला जाएगा स्मॉल इंटेस्टाइन में। स्मॉल इंटेस्टाइन में जाने के बाद फूड क्या होगा, देखिए स्मॉल स्टमक में चार से पाँच घंटा तक फूड स्टोर भी होता है, ताकि अच्छे से स्लाइव एच सी एल का कंसंट्रेशन पूरे में फैल सके और अच्छे से डाइजेशन हो सके। उसके बाद फूड जो है स्मॉल इंटेस्टाइन में आ जाएगा। स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होगा, ड्यूडेनम से रिसीव होगा पैनक्रियाटिक जूस और लीवर का juice, that is bile juice होगा वहाँ पे रिसीव। तो बाइल जूस क्या करेगा, फैट को इमल्सिफिकेशन करेगा, फैट वहाँ पे टूटेगा फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में, वो अलग-अलग कैस्केड प्रोसेस में जा करके, और प्रोटीन जो टूटा हुआ था पेप्टोन्स और पेप्टाइड्स, इसके ऊपर डाइपेप्टाइड्स, डाइपेप्टाइडेज नाम का एंजाइम आएगा और इसको फाइनली अमीनो एसिड में तोड़ेगा। और अमीनो एसिड में टूटने के बाद ये बचा फिर जो कार्बोहाइड्रेट है वो तीन चीज़ों में टूटता है। एक स्टार्च है, कार्बोहाइड्रेट है तो स्टार्च में है, माल्टोज है, लैक्टोज है, तो कार्बोहाइड्रेट स्टार्च में था, स्टार्च के फॉर्म में था तो वो ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज में टूटेगा, दो ग्लूकोज वहाँ पर होता है। माल्टोज की बात करते हैं तो वो ग्लूकोज और ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज में माल्टोज भी टूटेगा। लैक्टोज की बात करते हैं तो ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज में टूटेगा। तो ये सारे चीज़ों में वो फाइनली टूटेगा और ये एब्जॉर्ब होगा, ठीक है। स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर एब्जॉर्ब कैसे होगा बच्चों? तो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर एब्जॉर्प्शन के लिए एक स्पेशल ऑर्गन प्रेजेंट है, दैट इज विली. ये villi small finger like projections होते हैं बच्चों, ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं और ये क्या करते हैं, एब्जॉर्प्शन करने का काम करते हैं, ठीक है। इसी फिंगर लाइक प्रोजेक्शन से एब्जॉर्प्शन होता है। तो this is all about your small intestine. इसके बाद फूड जो है कहाँ जाएगा, इसके बाद फूड आ जाएगा आपका लार्ज इंटेस्टाइन में। लार्ज इंटेस्टाइन में किसी चीज़ का एब्जॉर्प्शन नहीं हो रहा है बच्चों, डाइजेशन किसी चीज़ का नहीं हो रहा है, सिर्फ एब्जॉर्प्शन का हो रहा है। किसका किसका एब्जॉर्प्शन हो रहा है? वाटर, मिनरल्स और ड्रग्स, ठीक है। लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर तीन चीज़ें का एब्जॉर्प्शन हो रहा है, वाटर का, मिनरल का और ड्रग्स का। ये तीन चीज़ वहाँ पे एब्जॉर्ब हो रहा। उसके बाद जो अनडाइजेस्टेड फूड होंगे वो अनडाइजेस्टेड फूड क्लोन के थ्रू रेक्टम में पास के पास जाएंगे, वहाँ पे इलियोसिकल वाल्व लगा हुआ है, इलियम और सिकल के बीच में वाल्व लगा हुआ है, वहाँ से एनस के थ्रू वो वाल्व ओपन होगा और एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट आपके बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो जाएगा, ठीक है। तो this is all about your digestion. तो ये सारा कुछ आपका डाइजेशन में था। ये डाइजेशन का वीडियो मैंने दो पार्ट में बताया है। सेकेंड पार्ट बिना फर्स्ट पार्ट को देखे सेकेंड पार्ट समझ में नहीं आएगा, तो प्लीज़ फर्स्ट पार्ट को देख के ही हमारा सेकेंड वीडियो देखें। हमारे चैनल को आपकी ज़रूरत है, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ढेर सारा कमेंट कीजिए, आज कैसे इसमें और क्या चेंजेस चाहते हैं या कैसा लग रहा है आपको वीडियो, ये सारा कुछ बताइए। अगर मेरे हम लोग के साइड से आपको कोई हेल्प चाहिए इस पेपर में, बायोलॉजी के पेपर में, साइंस के पेपर में कोई हेल्प चाहिए तो प्लीज़, एग्ज़ाम है चार मार्च को, एग्ज़ाम है चार मार्च को, तब तक आपको कोई मदद चाहिए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए और इसे शेयर करना नहीं भूलें। तो मिलते हैं इसी सीरीज में फिर अगले पार्ट से, that is अगला पार्ट आपका क्या होने वाला है, रिस्पायरेशन। तो अगले वीडियो में हम लोग रिस्पायरेशन के बारे में बात करेंगे। Thank you.